Friends, welcome to easy notes 4u online study channel. आप सबके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, यहाँ पर UGC NET का जो पेपर कंडक्ट हुआ था जून में, 17 जून का, यहाँ पर Question Paper हम आपको दिखाने वाले हैं और उस Question Paper में आपको क्या दिखने वाला है, डीआई के क्वेश्चन दिखने वाले हैं। यस, डीआई के क्वेश्चन आप सभी के सामने यहाँ पर हम सॉल्व करेंगे और आपको बताएंगे कि उसका सॉल्यूशन क्या होने वाला है। तो जल्दी से सब लोग एक बार वीडियो को लाइक और एक बार शेयर कर दीजिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इन क्वेश्चंस को करने के लिए ज़रूरी है कि देखना कि किस तरीके इसका सॉल्यूशन निकलेगा, किस तरीके से प्रैक्टिस होगी, क्योंकि बहुत से क्वेश्चन data interpretation के प्रीवियस ईयर से रिपीट होते हैं। तो ये तो लेटेस्ट का Question Paper है, तो समझ सकते हैं कि ये कितना इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बहुत सारे बच्चे, अ, बोल रहे थे कि मिसिंग वाली डीआई करने के लिए, तो ये 17 जून 2023 का जो Question Paper है वो मैं आपको दिखा रही हूँ, जहाँ पे मिसिंग वाली डीआई है। यहाँ पर जब भी डीआई के क्वेश्चन को सॉल्व करें, सबसे पहले स्टेटमेंट को पढ़ें। स्टेटमेंट क्या लिखा है कि 2017 से 2022 तक, तो 17 से 2022 तक 6 वर्षों के लिए कंपनी के आय, व्यय और लाभ प्रतिशत प्रदर्शित है। यानी क्या दिया गया है, इनकम दी गई है, व्यय यानी एक्सपेंडिचर दिया गया है और प्रॉफिट दिया गया है। ठीक है, आय और व्यय के अंक रूप रुपए मिलियन में है, किसमें है, मिलियन में है। पूर्व वर्ष की तुलना में 2022 में लाभ का प्रतिशत में जो प्रतिशत वृद्धि हुई है तैंतीस एक बटा तीन प्रतिशत है। तालिका में दिए गए आंकड़ों के आधार पर नीचे दिए गए प्रश्नों का उत्तर दीजिए। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने यहाँ पर ये है कि 2018 से 2022 तक, 18 कहाँ है हमारा, ये रहा, 18 से लेके 2022 तक 5 वर्षों में कंपनी का जो औसत व्यय है मिलियन में, क्योंकि यहाँ पर आय व्यय को मिलियन में बताया गया है तो मिलियन में पूछा गया है, वो कितना है। 2018 में देखिए मिसिंग है नंबर, 2022 में है लेकिन यहाँ पर व्यय मिसिंग है। तो आपको औसत व्यय बताने के लिए आपको सबसे पहले औसत ये जो व्यय है ये पता होना चाहिए कि कितना हमारा एक्सपेंडिचर है, तो ही आप इनको कैलकुलेट कर पाएंगे। बट यहाँ पर 2 नंबर मिसिंग है। अब इसको निकालने के लिए क्या करेंगे, कुछ भी ज़्यादा दिमाग नहीं खर्च करना है, थोड़ा ध्यान से देखिए, आपके सामने पूरे आंसर निकल के आ जाएंगे। 2000 क्या लिखा है, 18 से 2022 तक। 18 की हम बात करें तो 18 में आप देख सकते हैं यहाँ पर मिसिंग है आय। उसके बाद 19 में अगर हम बात करते हैं तो 19 का है आपका, अ, 95.76 और व्यय कितना है 84।
2020 की अगर हम बात करते हैं, 2020 में हमें किसका डेटा चाहिए? 18 का चाहिए, 18 का है, 19 का भी हमारे पास एक्सपेंडिचर है, हमें किसका निकालना है? 20 का निकालना है। इसलिए हमने 20 के लिए क्या किया, जो हमारी इनकम थी एक सौ तेरह दशमलव दो अट्ठाईस, इसको आपने यहाँ पर लिख लिया और कितना प्रॉफिट हुआ है 20%, यानी 113.28 का 120% इस तरीके से निकालेंगे तो निकल आएगा जो वैल्यू है हमारी यानी एक्सपेंडिचर 94.4। यहाँ पर ये जो प्रॉफिट है इसको नीचे लिख दीजिए 120। 120 क्यों? क्योंकि अगर हम प्रॉफिट मानते हैं कि 100% का प्रॉफिट हुआ है तो 100 में इस 20% को आपको जोड़ देना है तो बन जाएगा 120। अब हमें अगर वैल्यू निकालनी है कि हमारा एक्सपेंडिचर कितना हुआ है तो क्या करेंगे, जो हमारी आय है यानी जो इनकम है उसको ऊपर लिखा, उसके बाद हमें कितना प्रॉफिट हुआ है 120% और कर देंगे इतना, तो कितना निकलेगा 94.4 निकलेगा। बिल्कुल ठीक बात है। तो यानी अब हमारे पास तीसरी वैल्यू आ गई है और तीसरी वैल्यू है 94.4। ठीक है, अब लिखा है 18 से 22 तक 5 वर्षों में कंपनी का औसत व्यय कितना होगा। अब 2022 के लिए निकालना है क्योंकि यहाँ पर भी एक मिसिंग वैल्यू है, तो हमारे को दिया हुआ है इनकम, इनकम को लिखिए ऊपर 121.6, 28%, तो क्योंकि 28% लाभ है इसलिए इसको जोड़ दिया जाएगा 100 में। अगर हानि होती तो 100 में से माइनस कर दिया जाता, अगर ये कहते कि 28% की हानि है तो 28 को माइनस कर देते, क्योंकि हमें प्रॉफिट है तो 100 में 28 को हम जोड़ देंगे। ठीक है, फिर हमने क्या किया, सेम तरीके से जैसे हमने ये निकाला है सेम ऐसे ही इसको निकालेंगे, आएगा 95। अब हमें ये पता चल गया, हमें पांचों जो एक्सपेंडिचर है, क्योंकि हमें किसका औसत पूछा है, औसत व्यय पूछा गया है। ठीक है, औसत व्यय पूछा गया है यानी हमें इसका औसत निकालना है। तो हमें पहली वैल्यू मिल गई एट थ्री पॉइंट एट, बिल्कुल सही है। फिर है 84, बिल्कुल सही है। फिर 94.4 जो कि निकाला था, 110 ऑलरेडी लिखा हुआ है, 95 को लास्ट में निकाला। कितने सालों का पूछा गया है तो 18 से 22 5 साल होते हैं, 5 से डिवाइड कर दीजिए, इन सबको एक साथ जोड़ने के बाद जो आंसर आएगा 93.44 मिलियन। औसत व्यय निकालने के लिए यहाँ पर जो इनकम है, इनकम में इनकम से जो परसेंटेज है वो आप निकाल लीजिए। परसेंटेज को अगर लाभ में है तो जोड़ दीजिए 100 के साथ और उसको नीचे लिखिए, उसका परसेंटेज निकाल दीजिए, आपको वैल्यू मिल जाएगी। और इस तरीके ये क्वेश्चन नंबर 1 सॉल्व होगा। क्वेश्चन नंबर 2 की बात करते हैं।
क्वेश्चन नंबर टू, याद रखिए ये जो मिलियन जो स्पेशली ये लोग लिखते हैं ना, सिर्फ आपको मिसगाइड करने के लिए या ज़्यादा ट्रबल लाने के लिए या कंफ्यूज करने के लिए लिखते हैं, इसलिए उस पर ज़्यादा ध्यान मत दीजिए क्योंकि वो ऑलरेडी यहाँ पर सारी संख्याएं मिलियंस में ही हैं। ठीक है, 2022 में कंपनी का व्यय कितना है, अभी अभी आपने निकाला कंपनी का व्यय कितना है, अभी निकाला था इस सीरीज में, देखिए ध्यान से 95, व्यय कितना है 95। अभी 2022 का डेटा आपने ये देखिए यहाँ से 2022 का जो डेटा है अभी अभी आपने निकाला और कितना है आपका 2022 के लिए जो व्यय है वो कितना है इस सीरीज पे देखिए 95, और यही आंसर होगा यहाँ पे 95। यानी एक हमारा जो एक्सप्लेनेशन है उससे दो क्वेश्चन बनते हैं। तो ये जो मिसिंग वाले होते हैं ना, ये जनरली ऐसे ही सॉल्व होंगे, टेंशन नहीं लेनी है। इनकम को लिखिए ऊपर, क्या लिखना है, ट्वेंटी एट परसेंट यानी वन ट्वेंटी को लिखिए नीचे, इंटू कर दीजिए हंड्रेड आ जाएगा जो हमारा एक्सपेंडिचर यानी व्यय है। क्वेश्चन नंबर थ्री, क्वेश्चन को कई बार हम लोग इतना बड़ा क्वेश्चन दिखाया जाता है जिसकी वजह से लगता है कि ये हमसे नहीं हो पाएगा, बट बिल्कुल मत डरिए, आराम से देखिए कैसे निकले हैं क्वेश्चन के आंसर। वैल्यू आपने एक बार में निकाल ली है स्टार्टिंग में ही, बाकी चीजें धीरे-धीरे होती जाएंगी। अब इन्होंने क्या कहा है 2020 में, 2020 कहाँ है हमारा, ये रहा, में व्यय, व्यय यानी ये, और 2017 के व्यय से यानी ये दोनों ही संख्या मिसिंग है, से कितना प्रतिशत अधिक है। सेम चीज यहाँ पे आपको करनी है। 2017 में आपको एक्सपेंडिचर नहीं पता है लेकिन इनकम पता है, 103.824 इंटू हंड्रेड परसेंट, अब प्रॉफिट कितना था 12% यानी 112 निकाल लीजिए। सेम ऐसे ही 2020 की बात करें 113.28 ऑलरेडी आपने पहले निकाला हुआ है, आप वहां से भी इसकी वैल्यू ले सकते हैं। तो 20% का मतलब हुआ 120। अब इसको निकाल लीजिए, इसको निकाल लीजिए। अब निकालने के बाद क्या करेंगे, दोनों के बीच का डिफरेंस देखेंगे, पुराने साल यानी 2017 का वैल्यू नीचे लिखेंगे, इंटू कर देंगे 100, तो आपका आंसर आ जाएगा। इन दोनों को जो वैल्यू निकलेगी उनको आपस में माइनस करेंगे तो डिफरेंस यानी अंतर पता चल जाएगा कि कितना अधिक है, उसको लिखेंगे ऊपर। किससे निकाला जाता है वृद्धि या कमी पिछले साल से, तो पिछला साल कौन सा है 2020 को नहीं, हम 2017 को काउंट करेंगे, तो 2017 की जो वैल्यू है उसको नीचे लिखे इंटू कर दीजिए 100। चलिए मैं दिखाती हूँ इसका सॉल्यूशन। 2017 में यही चीज बताई थी मैंने आपको, क्या निकलेगा 92.7। सेम ऐसे ही 2020 का 94.4, ठीक है, उसको आपस में आपने क्या करना है, माइनस कर देना है, डिफरेंस पता चल जाएगा, इंटू करना है 100। किससे निकालना है, मैंने क्या कहा था आपसे, प्रीवियस ईयर से निकालना, यानी जो साल पहले आया है, जो वैल्यू पहले आई है उसको पहले लिखेंगे, उसको लिखेंगे नीचे, ऊपर डिफरेंस इंटू 100, आंसर आएगा 1.83, यानी ऑप्शन नंबर सी। सिर्फ कैलकुलेशन है यहाँ पे, परसेंटेज निकालना आना चाहिए। परसेंटेज वाले क्वेश्चन इस समय सबसे ज्यादा पूछे जा रहे हैं, उसी में आपके एवरेज वाले क्वेश्चन आ रहे हैं, उसी में ही आपके मिसिंग वाले क्वेश्चन आ रहे हैं, इवन स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन भी आपके डीआई से पूछे जा रहे हैं। 2017 का एक्सपेंडिचर निकालिए, 2020 का एक्सपेंडिचर निकालिए, सिर्फ आपको इसका परसेंटेज इससे निकाल लेना है और जब आप निकालते हैं तो वहीं पर आपका ये जो मिसिंग वैल्यू है ये भी मिल जाती है। क्वेश्चन नंबर 4, अब ये कैसे सॉल्व किया जाएगा। 2016 की तुलना में 2017 में कंपनी का व्यय बढ़ गया 20%, 16 की तुलना में 17 में कंपनी का व्यय बढ़ गया सत्रह ट्वेंटी परसेंट, सत्रह की तुलना में लाभ का प्रतिशत 2016 में 25% कम था, तो कंपनी की जो वर्ष 2016 में आय कितनी होगी। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए तो यहाँ पर 16 की वैल्यू नहीं दी गई, 2016 दिया ही नहीं गया। अब इसको कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखिएगा। 2017 का जो व्यय है यानी एक्सपेंडिचर 2017 का, अभी अभी आपने निकाला है यहाँ पे, अभी अभी आपने यहाँ पर इस क्वेश्चन पे निकाला था 92.7, ठीक है ना, तो यहाँ पर लिख दीजिए 92.7, ठीक है, 2017 का, 2017 का 92.7 व्यय है, 2016 का व्यय 2016 का लिखा है उससे 20% बढ़ गया, तो हमने क्या किया, 20% का वैल्यू निकाल ली, कितना होगा 77.25। फिर इन्होंने क्या कहा, 2016 का जो लाभ परसेंट है वो 12%, ठीक है, 12% माइनस बारह इंटू पच्चीस, पच्चीस परसेंट पे निकाल दिया हमने, ठीक है, 25% कम था, आंसर क्या आया 9%। 2016 में जो आय है वो कितनी है 77.25 प्लस 77.25, 9 का परसेंटेज निकाल लिया 84.2025। ध्यान से देखिए इस सॉल्यूशन का, जहां पर भी जिस चीज में भी कंफ्यूजन हो कमेंट करके बताइएगा, जो भी कंफ्यूजन हो, या फिर अगर ये क्वेश्चन आपको कहीं भी लगे कि कुछ गलती हो रही है इसमें, कोई बात नहीं, आप इसका सॉल्यूशन निकालिए और please share on Telegram, Telegram पे तुरंत शेयर करिएगा।
ठीक है, चलिए आप कहेंगे भाई 12% क्यों बता रहे हैं मैम, तो 12% यहाँ से निकला है। यहाँ पर देखिए 2017 का 12%, तो हमें तो क्योंकि 2016 का कुछ भी नहीं पता है, इसलिए हमने जो लाभ प्रतिशत निकाला है वो 12% से निकाला है, क्योंकि 25% कम था, तो उस हिसाब से ये पूरा सॉल्यूशन निकाला गया है। क्वेश्चन नंबर 5, ये कैसे निकलेगा? सभी वर्षों को एक साथ लेकर 2020 के अंत तक के कुल व्यय और कुल आय से 2020 तक, 2020 तक कंपनी का लगभग प्रतिशत लाभ कितना है? सभी वर्षों को एक साथ लेकर 2020 के अंत तक के कुल व्यय कुल आय से 2020 तक कंपनी का जो लगभग प्रतिशत लाभ है वो कितना है? कैसे निकालेंगे, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले यहाँ पे हम किसका निकालेंगे भाई, पुराने साल से हम निकालते हैं कि वृद्धि या कमी, तो हमने 2018 को ले लिया क्योंकि 2016 की वैल्यू हमें नहीं पता थी, इसलिए हमने 2018 से काउंट करना शुरू किया। तो यहाँ पे क्या हो गया 83.8, ठीक है, और यहाँ पर वैल्यू निकालते हुए 25%। सेम ऐसे ही 2020 तक कुल आय कितनी हो गई हमारी, कुल आय टोटल करिए 103 हो गई, 104.75 है, 95.76 है, 113.28 है। यहाँ पर क्या निकाली गई है 2018 की आय, क्योंकि यहाँ पर हमें इसकी इनकम नहीं पता थी, कैसे निकालनी है अभी आप देख रहे हैं, ठीक है। इसकी वैल्यू को दो को जोड़ देना है, फिर यहाँ निकलेगी इतनी टोटल। 2020 तक कुल खर्च जोड़ दीजिए, तो कुल खर्च अभी अभी आपने सबने कैलकुलेट किया है उसको जोड़ दीजिए। जोड़ने के बाद इन्होंने कहा है अभीष्ट लाभ प्रतिशत, तो क्या करना है, जो खर्चा है उसको नीचे लिखिए, जो इनकम हुई है उसको ऊपर लिखिए, इंटू कर दीजिए 100। यानी यहाँ की मिसिंग वैल्यू, यहाँ की मिसिंग वैल्यू दोनों अलग-अलग निकाल लीजिए, इनकम निकाल लीजिए, एक्सपेंडिचर निकाल लीजिए, ठीक है। और 2000 कहाँ तक की बात करी गई है, 2020 तक, तो 2020 यहाँ तक है, यानी आपको जो कैलकुलेशन करना है सिर्फ 2020 तक ही करना है कैलकुलेशन, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ आपको चार वैल्यू मिल जाती हैं 17, 18, 19, 20 के लिए, और आपका जो सही आंसर होगा 17.67%। तो गाइस इसको आप लोग आराम से देखिएगा, ये पीडीएफ मैं आप लोगों को शेयर करूंगी, तो जल्दी से Telegram ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि Telegram पर मैं इसका जो पीडीएफ है वो शेयर करूंगी, साथ ही व्हाट्सअप चैनल पर भी मैं इसको शेयर करने वाली हूं। तो I request to all of you, WhatsApp channel को ज्वाइन कर लीजिए, Instagram को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर अब आपको मैं शेयर करने वाली हूँ स्टडी मटेरियल। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक और एक शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इसको एक बारी ज़रूर रिपीट करके देखिएगा, जो कंफ्यूजन हो पूछिएगा।